नमस्कार, स्वागत है आपका JJN News की एक और खास खबर में। रामनगर में शुक्रवार की देर रात अपने घर के आंगन में खेल रही 6 साल की बच्ची को घर में ही कोबरा सांप ने डस लिया, जिससे बच्ची की दर्दनाक मौत हो गई। वहीं घटना के बाद जहां एक और परिजनों में कोहराम मचा हुआ है, तो वहीं मौके पर पहुंची वन विभाग की टीम ने बच्ची को डसने वाले कोबरा सांप को भी रेस्क्यू कर लिया है। आपको बता दें कि ग्राम पंजाबपुर ढेला निवासी कुंदन अधिकारी की 6 साल की बच्ची रोशनी अधिकारी शुक्रवार की रात अपने घर के आंगन में खेल रही थी। बताया जा रहा है कि इसी बीच आंगन में खेलने के दौरान इस बच्ची के पैर में जहरीले कोबरा सांप ने काट लिया, जहां बच्ची के चिल्लाने के बाद परिजन उसे रामनगर के सरकारी अस्पताल के अलावा कई और अन्य स्थानों पर इलाज के लिए लेकर गए, लेकिन तब तक बच्ची ने दम तोड़ दिया था। वहीं घटना के बाद जहां एक और परिजनों में कोहराम मचा हुआ है, तो वहीं जानकारी मिलने के बाद मौके पर पहुंची वन विभाग की टीम ने कड़ी मशक्कत के बाद बच्ची को डसने वाले कोबरा सांप को रेस्क्यू कर लिया है।
शुभ नाम क्या है?
मेरा शुभ नाम नरेंद्र कुमार भी।
नरेंद्र जी, बच्ची का नाम क्या, कितनी उम्र है, क्या मामला हुआ बताइए।
बच्ची की उम्र जो है ना, बच्ची का नाम जो है रोशनी अधिकारी और उसकी उम्र 6 साल और उस ढेला ढेला रामनगर।
कहाँ रहते हैं जी? क्या हुआ उसके साथ?
और उसके साथ जो है जो हादसा वो सांप ने उसको काट दिया, आंगन में खेल रही थी वो। और उसके बाद हम हॉस्पिटल पर आए। हॉस्पिटल पर आने पे जो है उसको जो है ना इंजेक्शन ना कुछ ट्रीटमेंट मिला, जिससे उसकी मृत्यु हो गई।
तो अब डॉक्टर लोग क्या कह रहे हैं?
अब डॉक्टर लोग क्या करें, कुछ भी नहीं, उसको मृत्यु घोषित कर दिया उन्होंने।
आपका कहना क्या लापरवाही करिए?
बहुत ज़्यादा लापरवाही,
कोई व्यवस्था नहीं है हॉस्पिटल में।
यहाँ पे कोई व्यवस्था नहीं है।
कहते हैं ऐसा हो गया वैसा हो गया, व्यवस्था भी तो रखनी चाहिए। डॉक्टर भी होना चाहिए, इंजेक्शन भी होना चाहिए, सब कुछ होना चाहिए।
रामनगर में एक बार फिर एक मासूम बालिका विषैले सांप का शिकार हो गई। सांप के डसने के बाद जहां और इस मासूम बालिका की दर्दनाक मौत हो गई, तो वहीं जानकारी मिलने के बाद मौके पर पहुंची वन विभाग की टीम ने इस कोबरा सांप को रेस्क्यू कर लिया। आपको बता दें कि शुक्रवार की रात ग्राम ढेला निवासी कुंदन अधिकारी की 6 वर्षीय पुत्री रोशनी अधिकारी अपने घर के आंगन में खेल रही थी। इसी बीच अचानक घर में खेलने के दौरान एक विषैले कोबरे सांप ने उसके पैर में काट लिया, जिसके बाद बच्ची के चिल्लाने पर परिजन मौके पर पहुंचे और उन्होंने आनन फानन में इस बालिका को रामनगर के सरकारी अस्पताल के साथ ही कई जगह उपचार के लिए दिखाया, लेकिन बालिका ने तब तक दम तोड़ दिया था। घटना के बाद मृतक बालिका के परिजनों में जहां को कोहराम मचाया, तो वहीं जानकारी मिलने के बाद मौके पर पहुंची वन विभाग की टीम ने कड़ी मशक्कत के बाद बालिका को डसने वाले कोबरा सांप को रेस्क्यू कर लिया है। आपको बता दें कि रामनगर व ग्रामीण क्षेत्रों में लगातार सर्पदंश की घटनाएं लगातार बढ़ रही हैं, जिसको लेकर अब लोगों में दहशत का माहौल बना हुआ है। रामनगर से राजीव अग्रवाल के साथ कैमरामैन बंटी अरोड़ा, JJN।
यदि रामनगर समय संवाददाता राजीव अग्रवाल की खास खबर। अभी के लिए सिर्फ इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए JJN News के साथ। नमस्कार।